नमस्ते नाम सौरभ है और आप देख रहे हैं दिलललन टॉप की चनाव यात्रा आप सोच रहे होंगे इस वक्त में आपकी कैमरे की स्क्रीन पे क्या दिख रहा है तो हम मैं इस समय विदिशा में हूँ विदिशा में जब हम हाई तो पता चला कि इस समय राम मंदिर के महौल बड़ा बन रहा है आयोध्या पहुंशने लगें कार से फिर एक बार फिर कहा जा रहा है कि मंदिर वहीं बनाएंगे रोटी बनाएंगे किस तरह के कई तरह के नारे चल रहे हैं गर्मा गर्मी शुरू हो गई है जब मैं बिदिश्या आया, तो पता चला, यहां भी आयोद्ध जयसा ही इस्थल है, जिसे राम मंदर के वीवाज चला है, जिसे इस्थल पर एक पता भी नहीं था किए यहां पर कोई दूर पर है, कोई बोलता है सुर्य मंदर। और एक जगह पर पया जाता है कि बीजामंडल इसको बोला तो वो मस्जिद बना दी तो कई वर्षों तक औरंग जेप के बाद किसी को पता भी नहीं चला कि यहां पर मंदिर के उपर मस्जिद बनी हुई है यहां पर पूरी मस्जिद थी अभी आफ्टर इंडिपेंडेंडेंस भी यहां पर मस्जिद थी लेकिन क्या हुआ 1971 के समय से म विष्णु भगवान के कुछ इस्तंब और कुछ कमल के फूल और कुछ यह जैसे कि आप टूटी मूर्तियां और यह सब देख सकते हैं तो यह सारी चीजें दीवार पर दिखने लगी तो जब दीवार पर यह कलाकृतियां दिखना शुरू हुई तो विदीशा के लोगों शिवलिंग के जो अंदर रखे हुए हैं तो उसके बाद क्या हुआ कि बहुत सारे लोगों ने यहां पर एक सांसत भी हुए थे निरंजन वर्मा जी और काफी इस्टोरियंस और बहुत से लोगों ने मिलकर यहां पर उस दीवार के लिए फिर आंदोलन करा कि इसको खोदा जाए और पता लगाया जाए इसके अंदर क्या है तो समय सरकार ने कई बार इसको रोकने की कोशिश की लेकिन उसके बाद भी आंदोलन कारियों ने एक-दू हिससे जैसे बावरी का है वैसा ही किस्सा यहां का है एक दू हिससे जब ढहाए तो पता चला यह तो बहुत विशाल था कि मजजित तो चलो हट जाए मजजित के आसपास ये पूरा जो आप एरिया देख रहे हो सकता इस पूरे एरिये में इस मंदिर के आउशेश हो ये इतना विशाल मंदिर था हाँ फिर एसाई आए और एसाई ने जब यहां पर आर्केलोजिकल सर्वेय ओफ इंडि लेकिन फिर उसके बाद क्या हुआ हिंदू-Muslim दंगे जैसी इस्तिति हां पर बन गें विवाद हुआ इसको लेकर वह था उसी समय सेवन्टीवन सेवन्टीज में सेवन्टीज में इस समय पूरे मतलब आट-दस साल लगातार इस तरह का विवाद हुआ कई सारे लोग जेल लेकिन विवाद जैसी इस समय मतलब कांग्रेस पूरे देश में हुआ करती थी जो बाद में वीजेपी बन गई तो उस समय भी यहां पर हिंदूत्व का एक प्रभाव रहा है उसका भी एक हिस्ट्री है कि भोपाल नवाबों की रियासत थी तो भोपाल जहां खतम होता था रियासत वहां से और हिंदूस आमराज हुआ करता हुगा उसकी बादर यह रही होती थी खरेंबर, जब होना शुरू हो ए दंगे और क्लैश तो उस समय क्या हुआ सरकार ने और कलेक्टर ने यहां पर रोक लगा दी उनने यहां पर जैसे कि आप देख सकते हैं वहां ताला लगा हुआ है कई सारी मूर्तिया निकलना शुरू हो गई और सिर्फ यह विदीशा का विशय नहीं रहा फिर फिर यह पूरे दुनिया भर में देश भर में यह महौल फैल गया कि यहां पर एक ऐसी चीज है और राम मंदिर जैसा यहां पर इशू बनने लगा भूपाल भोश इंडिया ने जितना खोज लिया था उसाधार पर यह सारा आप देख सकते हैं अभी हम थोड़ी दूर वहां पर चलेंगे वहां पर एक बाउड़ी है तो वह चलते देखते हैं यह सारे आप जो देख रहा है इससे आपको पता लगता होगा यह कितना विशाल मंदिर है और नास तक उसके अंदर जाकर कोई पता नहीं लगा पाए यह खंबे सारे एसाई के भी हैं और काफी सारे रूइन से यह जो आप देखेंगे यह सारा तो बहुत विशाल मंदिर हुआ करता था यह जमीन के मिला था हाँ यह जमीन के नीचे मतलब उन्होंने क्या किया था उसक यह कोई पता है कि यह जब आगे बढ़ेगा जैसे कि आप देखना है यह सीडियां है और यह सामने फिर घर शुरू हो गए तो यह यह सारे 200-300 घरों के नीचे तक यह मंदिर जाएगा तो ये इतना विशाल और वो सारा ये तो सिर्फ गुंबत गुंबत का एरिया अधिया आप गौर से देखेंगे ये सारा सेवन्टीस के बाद से खुदाई शुरू हो गई थी जब दिवाल गिरी थी तो उसके बाद दीरे दीरे करके ये सारा एरिया निकाल कर लेकिन अभी ब फिलाल विवाद बने या इस्तिती तो नहीं यहां यहां लोकल में अभी विवाद की इस्तिती नहीं है पिछले साल एक देड़ साल पहले एक बार बन गई थी जब लोगों ने कहा था कि एक मत यह भी है कि यहां पर बहुत विशाल सुर्री मंदिर था जैसा कॉना आर्क मे हिसाब से काफी सारे लोग यहां पर सुर्व पूजा के लिए आये थे तो उस समय विवाद की इस्तिती बन गई थी तो फिर कलेक्टर ने उसको जैसे तैसे करके समाला था फिलाल यहां कोई पूजा पार्ट या नमाज वेरा नहीं होती है पहले नमाज हुआ करती थी दोनुई चीजें अभी तो नहीं हो रही है लेकिन हिंदुओं का ऐसा कहना है कि हमारा मंदिर था प्राचीन मंदिर था तो यहां पर पूजा होनी चाहिए तो ऐसा मत है सब लोगों का विवाद जैसी कोई स्थिती नहीं है और एस आई ने अभी ले लिया है तो यह अभी वैसी एक historical site हो गई है काफी tourist यहाँ पर आते हैं एक museum भी है और यहाँ पर काफी सारे ruins निकले हैं मतलब आप देखेंगे काफी सारी मूर्तियां तूटी हुई और प्राचीन काल की बहुत प्राचीन यहाँ पर मिलती है और आगे हम चलते हैं वो जो एरिया है वहाँ पर इसकी बाउडी है क्या है बाउडी मतलब जैसा कुए जैसा जो होता है जहाँ पानी भरा रहता है तो सालों से उसका पानी अभी तक खाली नहीं हुआ है और नीचे जमीन के नीचे पानी ही पानी है तो विदीशा जो कहते हैं ये एक बहुत मजबूत किला हुआ करता था राजाओं का जैसे आप कह सकते हैं कि विक्रमा दित्ती भी मद्धिपरदेश से रहे चदर साल रहे या मालवा में हैं हैं हमारे चंदेल वगेरा भी रहे उसके पहले वर्मन रहे तो उस समय जो विदीशा जो है विदीशा भी एक मजबूत किला हुआ करता था भेलसे की तोप आपने सुना होगा तो विदीशा का खिला जो है वो पूरे इस एरिये में फैला हुआ था तो ये जमीन के नीचे से इंटरकनेक्टेट सेटी है ये नया है इसके अंदर वो मूर्तियां रखी हुई है जो पाई गई है आप उस मूर्ति को ये आप कैमरे से गौर से दिखाएंगे तो आपको बहुत इंटरस्टिंग दिखेगा आपको जिस तरह का कलाकरतियां साउथ इंडिया में दिखाई देती है उस तरह की आपको दिखाई देंगे आप बोलो हाँ ये ये आप गौर से दिख को जूम करेंगे ये मूर्तियां तो ये साबित करती है कि जो लोग कहते हैं कि भारत तो अंग्रेजों ने एक किया उसके पहले तो भारत एक नहीं था तो ये परमार वंच जो चला आ रहा होगा तो वो साउथ इंडिया से नौर्ट इंडियन जो बर्मन राजा है उनके समय उनका यहां तक का सामराज है तो ये जो स्ट्रक्चर है आपको सेम का सेम तमिल नाडू में मिलेगा आंधरा में मिलेगा और सेम यही करें यहां पर है तो ये सारा भारत का एक एकता को बताता है यह बावडी है इसके लिए हम यहां से आते हैं यहां से यह रास्ता है इसका के इतियास है? इतनी जादा कह रही है कि इसका पता नहीं लगा पाएं इसके अंदर अभी लोग जाते नहीं हाँ यहां से आप देखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा एक आर्गिटेक्चर भी है इसका जो आपको यहां से दिखाई देगा जर से आई है यहां सीडियां रहती है पूरी पावड़ी का श्ट्रक्चर ही हो यह है थोड़ा सा भराएगा थोड़ा सा जो आज कहते हैं ना में रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो पानी बचाओ वरसात का पानी बचाओ उसका पहले से इस तरह का भारत अद्बुत नमूना रहा है कि रेन वाटर को यह लोग बचाकर थे तो यह सीडियों उतरती चली जाती हैं जे और उतरतेसे जाने के बाद सीडियों वहां तक जाती है और वहां से कोई उसरी आंगा फिर में यह डित ऊख़ी और आभी काफी बतल chrom म काइपशा है राइचीि सेञ्ट पूरे सीटी के अंदर को होगा तो इस तरह से पूरा इस्ट्रक्चर पराने जमाने का जो आर्किटेक्चर हमारा रहा है वह है उन्हें से खत्र में जब आपने बताया कि दिवार गिरी मस्जिद की यह पूरा खोट कर निकाला गया मंदे यह सब चीजें तब बहार रहें वरना यहां पर एक इदगहा टाइब की बना रखी थी तो वहां पर वो लोग नमास पढ़ने के लिए उसे उपियोग करते थे तो वह भी शायद वह पीडियां तीन-चार पीडियों बाद हो गई होंगी जब औरंग जेब के समय से उन्हें भी नहीं पता होगा कि इसके नीचे क्या है वह औरंग जेब यहां से यजब विडीशा समराट शोख की पतणी का नाम था विदीशा तो विदीशा का अरथ वैएक धिज है विगत शाये यहां पर मिलती थी जब व्यापार का केंद्रूब हुद्च समय में तो काफी लोग यहां कर आकर इंटरकनेक्ट होते तो समराइट अशो को जब अकूपने भाईओं से अलग किया गया था तो इनको जैनी राज दिया गया था तो जैनी राज्य के अंदर में जये भी आन देया था कूपूथ धर्म कंद भी हाता था विदीशा में आकर उन्हों हूंसे अंहों पास में चरण तीरत हैं जहां पर चरण बने हुए हैं ऐसे ही जो हम 54 प्राश खाते हैं तो रिशी 54 की भी भूमी रही है और कालीदास ने भी अपने नाटकों में विदीशा शहर का वर्णन किया हुआ है तो विदीशा बहुत प्राचीन समय की एक नगरी रही हुई है तो य अभी गवालियर में रखी हुई है गवालियर के किले में जो म्योजी हमें उसके अंदर तो विदीशा के आसपास इस तरह के कई अफशेशों से भरा पड़ा हुआ है लेकिन अभी जो है कि एक वो दंगो वाली स्थिति के कारण पतानी क्यों सरकार ने इन चीजों की कर इस मसले को लेकर इतना विवाद नहीं है भले ही इसे अयोध्या कहा जाए विदिशा का मगर अच्छी बात फिर यह कहूंगा कि यहां पर शांती बनी हुई है मैं चाता हूं आगे भी शांती बनी रहे और यह जो स्थल है इसी तरीके खुबसूरत है और खुबसूरत है इसकी कैसे बढ़ सकती सरकार को इसका ख्याल रखना चाहिए मगर शांती के साथ और विदिशा वाले भी मुझे लगता उम्मीद है कि वो शांती बनाया रखेंगे और जो विवाद जिसी स्थिति यहां पर नहीं है वो और आगे नहीं बढ़ेगी ऐसे हम जहां भी जाते सब्सक्राइब कीजिए शुक्रिया